करियर मेकर कोचिंग सेंटर आज हम डेली भोकाइब शो का नावा अपिसोड श्टार्ट करेंगे जिसमें हम पांच सीनोनिम और पांच एंटोनिम्स के कोचिंग को सामिल किया है और यह सारे कोचिंग प्रीबियस एर के कोचिंग है तो वीडियो को लाश तक जरूर देखें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और सियर जरूर कर दें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो अभी सब्सक्राइब कर ले तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमने लास्ट वीडियो में दो को सिनोनिम्स के दो क्यूचन पुछे थे जिसका जवाब आपको कॉमेंट बाक्स में बताना था तो पहला था इन फ्रेक्वेंट इन फ्रेक्वेंट तो इन फ्रेक्वेंट का जो है यहां राइट सीनोनिम्स क्या होगा इन फ्रेक्वेंट मिन्स होता क्या है फ्रेक्वेंट तो आप लोग जानते होंगे फ्रेक्वेंट का मतलब क्या होता है frequent का मतलब होता है बार-बार, बार-बार या अकसर और इसी का भी प्रित है infrequent, यानि कभी कभार तो है right answer क्या हो जाएगा sometime, sometime का meaning भी होता है कभी कभार और never की बात करें तो never का meaning होता है कभी नहीं और usual, usual को समान नियता, या सधारन, या बेवारिक और rare की बात करें तो rare का मतलब होता है बीरा लियों दुरला, तो यहाँ जो है right synonyms infrequent का हो जाएगा sometimes next ता admonis admonis का right synonym क्या होगा admonis का जो है, मिनी होता है चितावनी देना या डाटना या गंबिरता से सला देना तो हमारा जो है right synonyms हो जाएगा threaten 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 जो है हमारा right synonyms हो जाएगा और threaten का भी मतलब होता है डराना या धमकाना और प्रेस की बात करें तो प्रेस का मतलब होता है प्रसंसा करना या सराना और अपील तो मालूम ही होगा कि चीज का हम अपील करते हैं यानि बिंती करना या या याचना करना और support का मतलब होता है सहारा दीना या साथ दीना तो यहाँ एडमॉनिस्स का राइट सिनोनिम्स हो जगा ठेटर्टेन और आज ही का हमारा सिनोनिम्स स्टार्ट करते हैं तो पहला कोचन है सरीन सरीन का यहाँ राइट सिनोनिम्स बताना है तो यहाँ पे एक फीगर लगे है जिसमें बुद्ध भागवान जो है सांत और इस्तिर तरीके से जो है क्या कर रहे है अध्यान कर रहे है तो श्रीन का जो है मेनिंग होता है सांत या इस्तिर तो यहां जो है इसका राइट सिनोनिम्स होगा कॉल्म काम जो है यहां जो है श्रीन का राइट सिनोनिम्स हो जाएगा बाकी मेनिंग की बात करें तो सॉलें सालें हमाल होता है गंभीर या पवित या हम रीक पनका है क्वाला उप क्या और मिफड़ मी की बात करें तो मी कंसा हिसा शली ट्रलि कट कर जल अ कुवाल या नाजिय तो ओन जो A यह शलील कारा सीनुनी निंप다면 नेश्ट है ग्रूसम का पर kwest यहां राइट जो है सीनोनिम्स बताना है तो यहां पर पिक्चर दिया हुए जिस में भयानक सा डरावना सा एक पिक्चर है जिसमें कोई हरोर मोभी का एक विखेर है तो ग्रूसम का ही मतलब होता है तो गुरुसम का जो है मीनिंग होता है डरावना या भयाना जैसा कि इसमें पिक्चर में धिया हुआ है तो अगर हम उप्शन सी बात करें तो उप्शन में नमर वन है हेट फुल और हेट फुल का मतलब जानती होंगे गिरना करना या प्रिये या नफरत करना और पैन फुल पैन फुल तो जानते हैं पीड़ा दायक तकलीफ दे या कश्ट दायक और ट्रैजिक की बात करें तो दुखान या दुखन जो है घटना होता है और फ्राइट फुल फ्राइट फुल का जो है ड्रावना या भयंकर तो हमारा जो है राइट सीनो Secures का यहां राइट Synonyms बताना है तो यहां पेक पिक्चर दिया हुआ यहां इसमें चाभी का जो है चिन निसान है यानि किसी चीज को सुरच्छीत रखने के लिए हम क्या चाभी ताला या चाभी का जो है इस्तमाल करते हैं तो हमारा राइट जो है सीक्यूर का जो है मीनिम होगा सुरिच्छित या निच्चित या मफ्यूज और अगर हम उप्शन की बात करें तो सीक्रेट सीक्रेट का मतलब होता है गुप्त भेद या रहस यह चुपा हुआ और कमपटेवल तो मालूम होगा आराम दे या सुखदा बात करें तो सेफ का जो है मीनि में होता है सुरच्छी तो यहां राइट सीनोनिम्स हो जाएगा सेफ और इंडिपेंडेंट की बात करें तो इंडिपेंडेंट होता है स्वतंत या स्वाधीन next है कानसर का जो है यहां राइट सीनोनिन्स बताना है कानसर मतलब होता क्या है यह मतलब होता है पार्खी या परीच्छक या गुनग या जानकार जो आदमी जो है जानकार हो या परीच्छक या ब्याख्या कार तो इसी का जो है सेनोनिम्स क्या होगा तो बात करते हैं आव अफसन सी इग्नोरेंट ignorant का मतलब असीचीत अंजान या अबोध होता है और interpreter interpreter इसका मतलब होता है ब्याक्याता ब्याक्याकार या भासांतरकार या गुनग तो यहाँ जो है कानसर का right synonome सो हो जाएगा interpreter और next option देखते हैं डेलिक्वेंट, डेलिक्वेंट का मतलब बाल अप्राधी, या कर्तब बेचूद, या कर्तब ब्रस्ट, या मुजरिम भी कह सकते हैं, और लव अपार्ट का मतलब होता है, कला प्रीमी, नेक्स्ट है, इंपेचूएस, इंपेचूएस को जो है, राइट से उननेंस बताना है, तो इंपेचूएस का जो है, मतलब होता क्या है, अभीवेक की, यानि क्रोधी, या जल्दबाज, या सासी, तो जो है, अब ओप्शन से चलते हैं, वाइलेंट, वाइलेंट का मतलब ते या हिंसक या हिंसात्मत और रिसॉर्स पूल रिसॉर्स पूल का जो है होता है सच्छम या चतूर या उपाय कुसल और प्लेजिंग की बात करें तो प्लेजिंग का मतलब मनोहर प्यारा या दिल पसंद या सुखद और रेस की बात करें तो रेस का मतलब होता है उतावला या जल्दबाज तो यहां राइट जो है इंपेच्वॉस का राइट सीनोनिम हो जाएगा उप्सटन नमबर डी यानी राइस में यह हम अब जो्या स्टार्ट करते हैं इसको इन्टोनिम्स बताना है अब इन्टोनिम्स के कुछ्चन को जो है स्टार्ट करते हैं नंबर्वान डि उननिवर्शल उनीवर्शल यूनिवर्शल का जो है राइट य एंटोनींश बताना है है the u ders का मीनिंग होता है 222o कि उप्शन की वात करें तो अप्शन नंबर वन है नैरो नैरो का मतलए होता है तंघ यहीं सखड़ाया स्विकुर्णा और रीजिनल का जो है मिनिंग होता है छेत्रिय या प्रादेशिक तो यहां जो है इनिवर्सल का राइट सिनोनिम सो जाएगा रीजिनल और मिनियेचर की बात करें तो मिनियेचर का मिनियेचर का जो है मिनिंग होता है लगो रूपिया नी छोटे अकार का और subsidiary का जो है minim होता है सहायक या मददगार तो यह universal का right जो है antonyms होगा regional next kitchen है नेश्ट है alive alive का जो है antonyms बताना है तो alive मिस होता है जिन्दा या जीवित तो इसका जो है राइट एंटोनेम सोजाएगा डेड़ यानि मरा हुआ और पैसिव की बात करें आप्शन में चलते हैं आप्शन पैसिव का मतलब आपको बता दे होता है निस्क्री है और असलीब का मतलब होता है सोता हुआ या सुसुप या निंद्रा मगन है और ड्राव जी और ड्राव जी का मतलब होता है निंद्रालो या नींद से भरा हुआ यानि आलास्य पॉर्ण भी कह सकते हैं ड्राव जी का मतलब लेश्टे एंझेश्टर वो अजस्टुप का जोंट्री योंट निम्स बताना है तो इसажеट टे का मतलर होता है हमारे पूर्वज उपुर्वज होते हैं guarantee अन्वे अने इसटर बलतेहं टो जो है इसका राइट फॉनब किया हो जाएगा डिशी डेंटेश्य डेशी डेंट् यूह हिन्धी मेनि isn't क्या होता है वह शजोर संतान और सफोर्टर्स की बात करए है तो सपोर्टर्स का मतलब होता है समर्थक, फ्लोवर का मतलब अनुवाई या छिस या अनुवाई या प्रसंसक और disciple disciple का मतलब sis या चेला तो यहां जो है अंसेस्टेट्स का राइट स्यूनियम्स होगा descendants नेस्ट है इंडाव इंडाव का जो है यहां पे अन्टोनिम्स बताना है इंडाव का राइट अन्टोनिम्स क्या होगा तो इंडाव का हिंदी मीनिंग जानना जरूरी है तब ही हम जो है अन्टोनिम्स निकाल सकते हैं इंडाव का मतलब होता है दान करना या धर्म सभू देना या परदान करना है है तो जो कोई भी चीज दान कर रहा है दो इसका राइट इंटो नेम सो जाएगा बोरो और बोरो का मतलब होता है उदार लेना या उदार मांगना और श्टील की बात करें तो श्टील का मतलब चूराना और स्नेच मतलब चीनना या जपटना को जो है । असनेज कहते हैं। और ऑप्शन नमर डी है क्या है, एक्स टॉट스트ाओट किसी चीज को जो है retěना yaha बलल्पुर्वक चीनना या आपकर्शन करना एक्स टॉट को जाता हैш iterations सिंथेटिंग्स का जो है राइट autonym क्या होगा है क Two Syntetix मतलब होता है कृतिम मतलब बनाया हुआ मानो नेरमित अ तो यो आधमी बनाते हैं उसे कों सिंथेटिस कहते है और जो जो है प्रकृति का बनाया होता है उससे क्या केते हैं प्रकृति या नेचुरल तो हमारा सिंथिटी का राइट एंस और नेचुरल और बाकी ओप्सन देख लेते हैं पहला है कॉस्मेटिक और कॉस्मेटिक का जो है कॉस्मेटिक सिंगार का जो समान बगारा होता है उबटन प्रसादन समागरी आदि को हम कॉस्मेटिक कहते हैं और प्लास्टिक या मित्रताप पॉण या मधूर भासी, तो यहां जो है, synthetic का, right synonym, क्या हो गया, natural, और national kitchen, आज का जो है, kitchen update है, इसको आपको जो है, किसमे, comment box में, बताना है, की recover का, recover का, right synonym, क्या होगा, और दूसरा कोचन, accus, abuse, का यहां, right synonym क्या होगा इन दोनों का क्या करना है आपको synonyms बताना है यहाँ पे लिख देता हूँ इन दोनों का क्या करना है synonym आपको comment box में बताना है इसका भी क्या बताना है synonyms और आज का सेशन इतना ही पे समाथ होता है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किये हैं तो अभी subscribe कर ले और इन सारे meaning का pdf और word जो है आपको description box में एक link लिंक दिया होगा उस वहाँ पर आपको सारे option का भी हिंदी मिनिंग जो है analysis के साथ मिल जाएगा तो आप जो है link पर किलिक करके वहाँ पर देख सकते हैं विस्तार से झाल